जय हिंद प्यारे साथियों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से khortha_king_official पे। हम बात करेंगे आज khortha grammar का एक इम्पोर्टेंट टॉपिक है वचन। यहाँ से कई सारे सवाल जो वो डायरेक्टली आपको पूछे जाते हैं एग्जाम्स में, तो उसी को देख लेकर के हम बात करेंगे, एक एक करके सारे प्रश्नों को देखेंगे। इंपॉर्टेंट लगभग आपके 50 क्वेश्चंस को हम यहाँ पे कवर करने वाले हैं। सबसे पहले हम जानते हैं कि वचन होता क्या है। तो वचन दो दो होते हैं, है ना। वचन तो आपने सुना होगा, जो बोला गया बोला गया ऐसे वचन वचन बोलिए जो सबका कह सकते हैं कि सबके किसी के दिल को दुख ना पहुंचाए, तो वैसे वचन का प्रयोग करें, है ना। अब यहाँ पे वचन दो प्रकार के होते हैं, एकवचन और बहुवचन। एकवचन यहाँ पे नाम से ही पता चल रहा है कि जिसमें एक एक की बात की जा रही हो, और बहुवचन यानी जहाँ पे एक से अधिक की बात की जा रही हो, यानी एक से अधिक, वो बहुवचन कहलाता है, है ना। तो एकवचन और बहुवचन वचन दो प्रकार के होते हैं। आइए हम थोड़ा सा उन चीज़ों को हम देखते हैं। अब सबसे पहले तो सवाल उठता है कि एकवचन से बहुवचन बनाने का नियम क्या है। तो एकवचन से बहुवचन बनाने के लिए उनमें से कई सारे प्रत्यय शब्द को जोड़ा जाता है। अब सवाल उठता है कि प्रत्यय है क्या? तो उपसर्ग और प्रत्यय आपने पढ़ा होगा कि शब्द के अगर आगू में आगे में अगर प्रयोग किया जाता है उसे उपसर्ग कहा जाता है, और शब्द के अगर पीछे में उसको लगा करके और उसे अर्थपूर्ण बनाया जाए उसे प्रत्यय कहा जाता है। तो जैसे एक हम एग्जाम्पल के रूप में हम लेते हैं, जैसे छगरी, एक हमने एग्जाम्पल लिया छगरी। तो छगरी में प्लस ऐन प्रत्यय को अगर जोड़ दिया जाए, ऐन प्रत्यय को छोड़ दिया जोड़ दिया जाए तो ये हो जाता है छगरियन। यहाँ पे क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा छगरियन। लेकिन यहाँ पे एक चीज़ ध्यान देने वाली बात है कि यहाँ पे जब हमने छगरी लिखा था तो यहाँ पे जो था ई जो था ये दीर्घ ई था, लेकिन दीर्घ ई से यहाँ पे क्या कि छोटा ई में यानी ह्रस्व ई में चेंज हो गया। ये आपको याद रखने हैं। साथ ही साथ छगरी एकवचन था, इसको छगरियन कर दिए यानी ये बहुवचन हो गया। तो ऐन प्रत्यय वैन प्रत्यय जैसे ठीक उसी प्रकार से अगर हमने एक एग्जाम्पल लिया काड़ा, तो काड़ा में अगर वैन प्रत्यय को जोड़ दिया जाए, वैन प्रत्यय को जोड़ दिया जाए तो ये क्या हो जाता है, कड़वैन हो जाता है। क्या हो जाता है, कड़वैन। इसको हम लिखेंगे कड़वैन। तो यहाँ पे भी आपने एक चीज नोटिस किया होगा कि यहाँ पे अमिया आ उच्चारण हो रहा है, लेकिन यहाँ पे देखा जाए तो सिर्फ अ का उच्चारण हो रहा है, है ना, काड़ा। तो यहाँ पे अमिया आ आ रहा है और वैन प्रत्यय जैसे जुड़ा तो ये कड़वैन हो गया, यानी एकवचन से बहुवचन हो गया, लेकिन वहाँ पे दीर्घ अ से ह्रस्व अ में यानी सिर्फ अ में चेंज हो गया। तो ये भी आपको याद रखने, इस तरह से चीजें आपको पूछा जा सकता है। चलिए हम कुछ प्रश्नों को देखते हैं कि कैसे इसमें चेंज होता है और क्या उसे हम लिखेंगे।
जैसे है पहला है कलम, तो कलम को हम क्या कहेंगे? कलमहन या तो फिर कलमैन, है ना। कछुआ कछुअहन या तो फिर कछुअन। कबूतर को कबूतरन या तो फिर कबूतरन, है ना। कोयल के को, कोयलहन। कुत्ता या कुकुर के कुकरेन या तो फिर कुतवहन। खरगोश के खरगोशन या तो फिर खैरा के खैरवन, है ना। कहते हैं कि खैरहन खैरवन सब कहाँ गलो। खाता के खतवन, जैसे बोलते हैं सबको कि खतवन खतवन सब कहाँ रख ले ही। अगर एक बात करें तो एक ए, सिर्फ बोलेंगे कि खाता कहाँ पे है या खातवा ए, खाता का खाता कौन जगह रखा लो। लेकिन अगर एक से अधिक हो तो बोलेंगे खतवन कहाँ है, तो खतवन यानी एक से अधिक खाता की बात की जा रही है। खाटी, एक खाटी हो गया जिसको चारपाई कहते हैं। खटियन, ठीक है, तो इसमें ऐन प्रत्यय भी जोड़ा जा सकता है। ऐसा नहीं है कि एक शब्द का एक ही तरह से हम लिखा जा सकता है, उसको कई तरह से चीज़ें लिखी जा सकती है, है ना, ये आपको याद रखना है। खेत में खेतवन लिखल है, इसको खेतवन भी लिख सकते हैं, जैसे इसको लिख सकते हैं खेतवन, है ना, वइन प्रत्यय भी जोड़ सकते हैं इसमें, या तो फिर आधा वह है इस तरह से भी इसको जोड़ के लिखा जा सकता है। अगला सवाल है कि खिलौना, खिलौना को बोलेंगे खिलौनवन, गधा के गधवन, गगरा के गगरवन, गांव के गांवन, गोली के गोलियन, गमछा के गमछवन, घार के घरवन, घास के घासवन, घोड़ा के घोड़वन, है ना, घेला के घैलवन या घड़ा जिसको हम बोलते हैं, है ना, घड़ी के घ हो जाएगा घड़ियन, घड़ियन भी हो सकता है, है ना। घड़ी को ऐन प्रत्यय भी जोड़ जोड़ करके हम लिख सकते हैं, ऐन प्रत्यय को जोड़ करके हम लिख सकते हैं घड़ियन, घड़ियन, ठीक ना। इस तरह से भी लिख सकते हैं घड़ियन, कि घड़ियन सब टूट गेलो या घड़ियन सब वहाँ रख। तो यह ये क्या है कि इस तरह से भी हम इसका प्रयोग करते हैं। चम्मच के चमचवन, चमचवन भी बोल सकते हैं, है ना, प्लस वइन इसमें प्रत्यय जोड़ सकते हैं, है ना, तो चमचवन भी हो सकता है। चादर के चदरियन, चदरियन हो सकता है या चदरियन हो, हो जाएगा। चिमटा के चिमटवन, चप्पल के चप्पलन या चप्पलवन, वइन इसमें प्रत्यय जोड़ सकते हैं, वइन प्रत्यय भी जोड़ सकते हैं इसमें, है ना। चूड़ी के चूड़ियन, छाता के छतवन, छगरी के हो जाएगा छगरियन, या तो फिर ऐन प्रत्यय भी इसमें जोड़ सकते हैं, है ना, अगर ऐन प्रत्यय भी जोड़ सकते हैं। और आपने देखा होगा कि यहाँ पे यहाँ पे दीर्घ ई का प्रयोग हुआ है, लेकिन यहाँ पे जब जैसे ये एकवचन से बहुवचन होता है तो ये ह्रस्व ई में चेंज हो जाता है, ये भी आपको याद रखने हैं। चलिए अगला सवाल है कि छोलनी के छोल छोलनियन, छुछुआ के छुछुअन या छुछुंदर जिसको हम बोलते हैं, है ना, छोड़ा के छोड़ेन, छोड़ा यानी लड़का, एक लड़ यहाँ पे लड़का होगा, लड़के नहीं होगा, लड़का होगा, है ना, लड़का, लड़के तो हो गया बहुवचन, लड़का, और यहाँ हो गया लड़के, ठीक है, यहाँ पे लड़का होगा सिर्फ, लड़का यानी एक लड़का और लड़के यानी एक से अधिक लड़के, है ना। तो लड़का को छोड़ा कहा जाता है, लड़की को छोड़ी, ठीक है। ये खोरठा शब्द है में आपको याद रखने। जहाज का जहाजवन हो जाएगा, जग का क्या हो जाएगा जगवन, जूता के जुतवन, तो वइन परते भी इसमें जोड़ सकते हैं, वइन परते भी जोड़ सकते हैं। जुआड़ी का जुआड़ियन, झंझरा के झंझरवन, झागर के झागरवन, झींगर के हो जाएगा झिंगुरवन, जुआट के हो जाएगा जुआ ए, जुआठन, झींगा के हो जाएगा झींगवन, है ना। या तो वइन परते भी जोड़ सकते हैं, जैसे झींगा है तो झींगा शब्द में अगर वइन को हम जोड़ देंगे, वइन प्रत्यय को जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा झींगवन, झींगवन। अब देखिए यहाँ पे क्या कि अमिया आ है, लेकिन यहाँ पे सिर्फ अ आ जाएगा तो झींगवन हो जाएगा। तो इस तरह से भी चीज़ें को आप लिख सकते हैं। आगे देखते हैं, अगला सवाल है झोपड़ी का हो जाएगा झोपड़ियन, टेंगला का हो जाएगा टेंगलवन, ए या कुल ए, कुल्हाड़ी जिसको हम बोलते हैं, है ना, उसको टेंगला बोलेंगे, तो टेंगलन या टेंगलवन, टेंगलवन भी बोल सकते हैं। टुपला के टुपलवन, जिसको छोटी टोकरी को क्या कहा जाता है, टुपला कहा जाता है। टोपी के टोपियन, टोरच के टोरचवन, टिकुली के टुकुलियन, ठेला के ठेलवन, ठीक है। ठेकुआ के ठेकुअन जो एक प्रकार की मिठाई है, है ना, ठेकु ठेकुआ के ठेकुअन हो जाएगा। डायर के डरियन, डरियन भी हो जाएगा, है ना, डरियन या तो फिर डरियन। डलिया का हो जाएगा डलियन, डोल का हो जाएगा डोलवन, डिम का हो जाएगा डिमवन, डिम यानी अंडा होता है, है ना, डोल बाल्टी को कहा जाता है। ये सारा चीज़ यहाँ पे आप याद रखेंगे। अगला सवाल है डिबरी, डिबरी का हो जाएगा डिबरियन, डिबरी का क्या हो जाएगा डिबरियन, ढोल का हो जाएगा ढोलवन, ढकनी का हो जाएगा ढकनियन, ढीला का हो जाएगा ढीलवन जिसको जू कहते हैं, तितली का हो जाएगा तितलियन, तितिर का तितिरियन या तितिरियन हो जाएगा, तुमली के तुमिलहन, थारी के थरियन, है ना, थरियन हो जाएगा कि थरियन कहाँ हो, थरियन, इस तरह से भी लिख सकते हैं। चलिए, दवाई के दवाइयन, दवाइयन हो जाएगा, है ना, दिया के दिवन, धान के धनवन। उसके बाद है अगला है धनुष, धनुष का हो जाएगा धनुषवन, नचनी के नचनी नचनियन, नचनियन हो जाएगा, नचनी नचनियन हो जाएगा, है ना, नचनियन, नचनियन भी हो जाएगा। इस तरह से भी आप लिख सकते हैं, या तो फिर नचन नचनी नचविहन, है ना। नाव का नावन हो जाएगा, पपीता के पपीतवन हो जाएगा, पाघा यानी रस्सी के पघवन, फल के फलवन, फूल के फूलवन, है ना, बिलाती के बिलातियन, ये जिसको टमाटर हम बोलते हैं। बीनी का हो गया पंखा, बीनी बोलेंगे बिनियन। भालू का हो जाएगा भलुअन, है ना, भलुअन भी बोल सकते हैं। मुर्गी का हो जाएगा मुर्गियन, मुर्गी का क्या हो जाएगा मुर्गियन भी लिख सकते हैं। इसको ऐन प्रत्यय भी इसमें जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा मुर्गियन।
मुर्गियन हो जाएगा, है ना। ये चीज़ आपको याद रखनी, तो मुर्गियन हो जाएगा। तो इस तरह से आपने देखा होगा कि किस तरह से एकवचन से हम बहुवचन को चेंज कर सकते हैं। अब इसमें कुछ चीज़ें को आपको याद रखना है। अगर हमको एकवचन से बहुवचन अगर बनाना हो तो उसमें आपको क्या-क्या जोड़ा जा सकता है। तो सबसे पहले आप उसमें ऐन प्रत्यय जोड़ सकते हैं या तो फिर ईयन, ठीक है, या तो फिर वैन प्रत्यय को जोड़ सकते हैं, ठीक है, या तो फिर मन प्रत्यय को जोड़ सकते हैं। कई जगह पे आपको हैन मिलेगा, जैसे आपने अभी देखा होगा कुछ, है ना, फलवैन, फलहैन आधा आधा वह है ना, इस तरह से जुड़ा होता है। कहीं पे आपको गुला मिलेगा, जैसे नेता, नेता गुला, नेता गुलिन, तो गुला या तो फिर गुलिन, ये कुछ ऐसे शब्द हैं जो ये ऐसे प्रत्यय शब्द हैं जो कि जोड़ करके उसे एकवचन से बहुवचन में चेंज किया जा सकता है। तो हो सकता है कि एग्जाम में आपको ऑप्शन, ये सारा ऑप्शन दे करके आपसे पूछा जा सकता है कि इनमें से एकवचन से बहुवचन बनावे, बनावे खातिर ककरा प्रयोग करल जाए है, या तो अगर में ककरा प्रयोग जो है वो एकवचन से बहुवचन बनावे खातिर करल जाए है। तो ये सभी जो है वो एकवचन से बहुवचन बनाने के लिए किया जाता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों को आपको याद रखना है। उम्मीद करते हैं कि आज के वीडियो सेशन आप सभी को पसंद आया होगा। अगर पसंद आया होगा तो इस वीडियो को लाइक करें, साथ ही साथ चैनल पे नए तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि इसी तरह का वीडियो हम लेकर के आते रहेंगे आपके बीच और आपको इसी तरह से बेनिफिट्स होता रहेगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं। अंत तक रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर आप इस वीडियो का पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो हमारे Telegram channel Khortha king official Telegram पे आप ज्वाइन कर लेंगे, उसका लिंक हम इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल देंगे, आप वहां से टेलीग्राम में ज्वाइन कर लेंगे, वहां पे आपको इसका पीडीएफ मिल जाएगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।